हैलो दोस्तो नमस्कार कैसे हैं आप लोग तो लीजी आप लोगों के लिए आप बहुत थी बड़ी बोड के जवारा ओफिसियन लोटिस को जारी कर दिया गया इन दिनों आपके द्वारा काफी सवाल था कि सर क्या 10 तारीकों हम लोगों से एक्जाम कंड़क्ट करवा लिया जाएगा तो यहां पर एड्मिट कार तो आप सभी का आ गया था और आप सभी का यहां पर 10 तारीकों हम एक्जाम कंड़क्ट करवा लिया जाता बिहार पॉल टेक्निक बिहार पारमेडिकल ठीक है बट यहां पर इन जिन भी विद्यार्थियों ने फॉर्म को फिल किया है पॉल टेक्निक बिहार पारमेडिकल उन सभी का डेट एकस्टेंड कर दिया गया आप लोगों की जो भी एक्जाम की तिथिया थी उसको अब यहां पर एकस्टेंड कर दिया गया है हैं जी तो यह यहां पर देखे अभाई bugün बहुत बड़ी ऑफिस्याल नोटिस को यहां प लेप साइट में हूँ और यहां पे आप सभी यहां पर लेटिस्ट अपडेट में आप लोग देखिए दोस्तों क्या कुछ लिखा हुआ आ रहा है हन्जी यानि इंपोर्टेंट नोटिस regarding residual examination date of DCC PPPP PM 2022 है यानि आप लोगों का यहां पे आज दो तारीख है आज ही इहां पर इस नोटिस को यहां पर post किया गया है तो आएए इस नोटिस को और इसमें देखा जाए क्या कुछ आप सभी के लिए लिखा हुआ इसमें लाया गया है ठीक है तो आईए हमारे समने यह न गोशित की हुई थी यानि 9-7 को यहां पे पॉल टेक्निक वाले का और 10 तारी को यहां पे पैरा मेडिकल वाले स्टुडेंटों का यहां पे एक्जाम कंडक्ट कर आया जाना था बट यहां पे देखिए क्या लिखा हुआ है को आयोजित करने की सुचना दी गई थी इससे अब आप लोगों को जाना है एक्जाम हॉल में और आप सभी को एक्जाम देना है इसके लिए आप सभी को जो भी डेट आप लोगों की बताई गए थी उस डेट को यहां पे एक्स्टेंड कर दिया गया बिहार पॉल टेक्निक पार्ट टाइम पॉल टेक्निक इन सभी का य कर दिया गया है तो इहाँ पर खुछी की बात से हैं आप लोगों के दौरा काफी है पूछा जा रहा था है कि सर ड्येक्स्टेंट होगा तो हँझी आप लोगों की जो तेहरे पूरा हो ठीक है अब इसके बाद अब हम लोग बात करते admit card हां जी यानि जो आप लोगों ने admit card को निकाला हुआ है क्या वही admit card लेकर आप लोगों जाओगे वहां हां जी तो आप लोगों को यहां पे देखिए क्या लिखा हुआ रहा है पुना निर्धारित परिक्षा थी थी के निर रहा और कोई दूसरा निव एडमीट कार्ड यहां पे अब आपका नहीं आने वाला है वही एडमीट कार्ड भैलिड रहेगा आपके लिए ठीक है तो यहां पे बहुत ही बड़ी अपडेट देखने को मिली तो चलिए आप सभी विद्यारती को यह जनकारी काफी अच्छी लगे होगी फिर यह ऐसी इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ मिलूँगा एक अगली वीडियो में जबते के लिए बन दे मत